हेलो गाईज तो टूड़े आई विल हम बात करते हैं ओके आज हम बात करते हैं आप से कि रिलेशनशिप में मतलब प्रॉब्लम्स नहों और लडाई जगडा नहों उसका अपके से बेटर तरीके से हैंडिल कर सकते हैं कि आपका जो लाइफ है ठीक है लव लाइफ हो या साधिसुदा लाइफ हो उसका आप कैसे मैंनेज करें कि आप लोग हमें साथ खुछ रहे तो देखिए उसका एक ही तरीका होता है कि जब आप किसी का value actually में समझते है न, really में, जब आप किसी को खुद से ज़्यादा मानने लगते हैं, खुद से ज़्यादा प्रेम करने लगते हैं, तो उसमें आप उसकी कमियां भोलने की कोसिस करते हैं, ठीक है, आप किसी की कमी मत भूलिए, किसी की अच्छाए मत सब कुछ रखिए लेकिन किसी को pressurize मत करिए किसी पर boundation मत करिए ठीक है जो आपका है वो आपका ही रहेगा जिसको आप इतना प्यार करेंगे वो आपको भला छोड़ता क्यों जाएगा ठीक है दिक्कत तब हो जाती है जब हम एक दूसरे पर हग जताने कोसिस करने लगते है हग जताने का sense वो नहीं कि तुम मेरे हो वो तो आप ही का है मेरा कहने का मतलब यह है कि जैसे हम लोग boundation करने लगते है किसी चीज़ पर अगर लड़का है तो फोन पर मतलब किसका फोन है कहां जा रही हो क्यों जा रही हो किसके साथ जा रही हो अगर आपने permission दे दिया उसके बाद भी उसका पीछा करना simply करने का मतलब है lack of trust अगर है तो भाई रिस्ता तूड जाएगा आपका एक रिस्ते में विस्वास होना चाहिए भले से आप कितना भी दूर हो कितना भी पास हो अब जो जाने वाला है उसको तो आप रोक नहीं सकते जो धोखा देने पे उतर ही आएगा तो आप उसके साथ थोड़े हैं कोई भी आपको चीट कर सकता है लेकिन जो एक सच्ची विस्वास होती है वो कभी नहीं मरती ठीक है तो प्रेम लोग समझते हैं कि प्रेम है सब प्रेम करते हैं प्रेम नहीं करते भाई प्रेम के पहले होता है विस्वास आपका जितना अच्छा विस्वास है जितना अच्छा अंडरस्टेंडिन है एक दूसरे के दाथ वही प्यार का एक reverse होता है जैसे सिक्के के दो पहलू होते हैं ठीक है तो आज गल तो रिष्टे में बिस्वास ही नहीं रहा नो इसलिए जगडे होते हैं लड़ाई होती है вैस होता है सब परिसान होते हैं और रिष्टे जो होते हैं बोर लगने लगते हैं रिस्ता बहुत ही नाजुक डोर से जुड़ा होता है एक दूसरे का इतना नाजुक डोर से इतना अच्छा विस्वास जुड़ना अल्डेडी इतना प्रेसर है आपके रिस्ते पे विस्वास का तो ध्यान दोनों को देना चाहिए कि अगर किसी से कुछ गलती हो भी जाती है तो मुझे कैसे हैंडल करना है क्योंकि आप कितना भी जगड़ा कर ले लड़ाई कर ले आप उससे दूर नहीं रह सकते नहीं आपके उसके भी ना आपका मन लगेगा ना आप खाना खाएंगे ना पाने पिएंगे ना अपने हेल्थ के ध्यान देंगे तो बेटर यही होता है कि आपका जुबान और हाथ कभी न खुले ये दो चीज़े ऐसे होती हैं जो अगर एक बार खुल जाएं तो फिर कभी नहीं रुखती इसलिए जुबान पर कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी हो जाता है अगर आप एक अच्छे रिस्ता चाहते हैं तरब इसका कोई ट्रिक नहीं है जैसे पढ़ने का कोई सौटकर्ट नहीं होता ना सक्सेस का कोई सौटकर्ट नहीं है अगरेक्शन और पर्याग राज जाना आपको नहीं पता है महता है प्रयाग राज नैक। अगरे चाइब कोई कोई तो अगरेशन के रएम का हम आ सूर्पपगं करते रही हैं पूरे भारत का आपके मन में तो ये सरद्धा है ना कि मुझे प्रयाग राज ही जाना है लेकिन रोट ही नहीं पता है तो आप भटकते रह जाएंगे इसलिए मेहनत के साथ साथ डायरेक्शन का होना भी जरूर है जब आप रिश्दे प Panthing इंवेस्ट कर रहे हैं अपना विस्वास इंवेस्ट कर रहे हैं अपनी अपनी पुरी लाइफ बिताने का कोसीज कर दें किसी तेना डायरेक्शन तो जरूर होना चाहिए बेन दायरेक्शन का आप भटक जाएंगे एक दूसरे की समझदारी बहुत मैटर करती है ठीक है अगर माल लीजे मुझे से कुछ गलती हुआ तो सामने वाला मुझे कैसे रियक्ट करता है सबस्यादा डिपेंड उस पर करता है कोई भी मैटर हो छोटी से छोटी बात हो बड़ी से बड़ी बात हो उसको कैसे हैंडल किया जा सकता है वो सामने वाले के उपर डिपेंड करता है ठीक है और यह 100% स्टियोर होता है कि अगर आप किसी के साथ पूरी तरीके से लॉयल है अगर वो भी लॉयल है तो आपका रिस्ता कभी खराब नहीं होगा खराब होता है जब आप उस रिस्ते का मजाग बनाने की कोशिस करते हैं मजाग इंदसेंस आप दूसरों को अपने रिस्ते के बारे में बताना शुरू कर देते हैं नजर लग जाती है या रिस्तों हो ठीक है इसलिए रिस्ते में किसी को भी सामिल मत करिया थर्ड पर्सन हमेशा रिस्ता कराप करता है तो थर्ड पर्सन से हमेशा पच्के रहिए आपकी गल्फेंड है, प्रेमिका है, आपकी वाइफ है आपके कोई भी दोस्त हो, उनसे दूर रखिए लड़की उसकी दोस्त है, उसको उससे दूर रखिए ठीक है आप दोनों के matter में कोई नहीं भोले कोई interfere न करे कोई आपको सलाह न दे कि उसने ऐसे कहा तो तुमने ऐसे क्यों नहीं कह दिया समझ रहे न तो रिस्ता आपका है understanding आप क्यों नहीं चाहिए advice आपका होना चाहिए discussion आपका होना चाहिए ना कि किसी third person का जब हम किसी तीसरे की बात सुनने लगते हैं तब हमारा रिस्ता खराब हो जाता है जब हम किसी की बातों में आ जाते हैं और अपने रिस्ते पर विस्वास नहीं रहा अपने partner पर विस्वास नहीं रहा आपको वहाँ पर दिक्कते जाने लगते हैं तो मेरी एड़वाइस यह है कि या किसी से कुछ मत कहो आपका जो भी मैटर हुआ है जो भी बात हुआ है आप खुद बात करिए एक दूसरे से और माफी मांगने की जो कला है न ये रिस्ते को बहुत सुन्दर कर देता है जैसे बहुत लोग कहते हैं कि रिस्ता एक पेड़ की तरह होता है अगर उसको केर न करो तो वो मुर्जा जाता है केर करो ठीक है लेकिन अगर उस पे जरा सावे ध्यान नहीं दोगे तो वो पेड़ हो सकता है जाड़े भी बन जाए एक सुन्दर आप प्लांट बनाना चाह रहे तो वो जाड़े बन गया तो सब कुछ ध्यान देना पड़ता है रिस्ते में अवाइट करना सिखिए अगर मुझसे गलती होती है तो मैं पहले सौरी बोलूँगा और तब तक सौरी बोलूँगा जब तक मुझे ये न सटिस्फेक्शन हो जाए कि आपको अब मुझसे कोई प्रॉब्लम नहीं है आप नॉर्मल हो चुके हैं अगर मैं कोई गलती करता हूँ आपसे सौरी बोलने का मेरा तरीका ठीक नहीं रहा और रात को आप बेचैन है आप परिसान है कि उसने इतने बड़ी गलती कर दी और उसे एहसास भी नहीं है आप जब भी कोई गलती आपसे हो चोटी से छोटी भी गलती आपसे हो ना तो सामनी वाले से ज़्यादा आपको ऐसा सुना चाहिए कि क्या इंपेक्ट पड़ सकता है सामने वाले पर जब आपके दिल में यह आ जाएगा ना तब आपका रिस्ता कभी भी नहीं करा होगा ट्रस्ट में कभी भी नहीं होगा तो और भी आगे बाते करेंगे आपको थोड़ा ज्यादा सिरियस टॉपिक पर बात चाहिए आप प्लीज कमेंट में थोड़ा लिख दिया करो आप कोसिस करेंगे थोड़ा सा अब हम जरूरी थोड़ी है कि हम जो बोलते हैं वही सच है भाई धरती पर हर बॉड़ी अलग है सबकी मेंटेलिटी अलग है लेकिन एक डायरेक्शन होता है ना एक नियम होता है किसी चीज का अगर उसे आप फॉलो परेंगे तो कोई भी चीज बेटर हो सकता है तो मैं बस थोड़ा समय ने बोलने का प्रयास किया है बाकी आपके उपर है कोई कितना भी बोले फरक नहीं पड़ता जब तक आप उसे इंप्लिमेंट ना करें तो मिलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं बाई और अपना ख्याल रखो